Welcome to my YouTube channel friends. आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेके आई हूँ जो आपने पहले यूट्यूब पे नहीं देखा होगा। ये हमारे साइड एमपी में ये नुस्खा किया जाता है और कई हद तक ये सही भी साबित होता है। तो आप थंबनेल देख के जान गए होंगे कि मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। तो जी हाँ, आप ये सोच रहे होंगे कि भजिए से कैसे आप पता लगा सकते हैं कि बेबी बॉय होगा या बेबी गर्ल होगी। तो ये हमारे यहाँ पुराने ज़माने में जो लेडीज़ें होती थी वो किया करती थी और आज के डेट में भी कुछ लेडीज़ें ये नुस्खे अपनाती हैं और कई हद तक ये नुस्खे सच भी होते हैं। तो मैं सोची कि इस बारे में वीडियो बना दूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें अब मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। और ये लेकिन एक बात बता दूँ फ्रेंड्स कि ये नुस्खा आपको खुद से नहीं करना है, जो प्रेग्नेंट लेडी है उसे नहीं करना है। मतलब उसके घर में अगर कोई मतलब मम्मी, आंटी, बहन, दीदी कोई भी हो, उसके अलावा कोई भी हो तो वो ये नुस्खा अपना सकता है और इसे कई हद तक पता कर सकता है कि बेबी बॉय होगा या बेबी गर्ल होगी। तो फ्रेंड्स, जैसा कि सभी घर में कढ़ी बनती ही होगी, भजिए पकौड़े बनते ही होंगे बेसन के, तो हमें क्या करना है कि जब हम भजिया छानते हैं, भजिया बनाते हैं, तो हमें फर्स्ट में जो पहले एक भजिए को कहते हैं छान के देखना है और भजिए को डालते समय ये पूछना है जो प्रेग्नेंट लेडी है कि उसे क्या होगा, मतलब उसे बेबी बॉय होगा या बेबी गर्ल होगी। तो फिर अगर वो भजिया फूल जाती है अच्छी और फटती नहीं है तो आप ये एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बेबी बॉय होगा। और जो अगर फर्स्ट भजिया आपकी थोड़ी सी चपटी हुई है या फट गई है तो ये अंदाज़ा लगा सकते हैं बेबी गर्ल होगी। ऐसा हम लोगों के साइड कई बार सच भी हुआ है, मतलब कई लोगों के मुंह से मैंने सुना और सच भी हुआ। पहले मुझे भी ये विश्वास नहीं था, लेकिन ऐसा होता है फ्रेंड्स, ऐसा आप भी कर सकते हैं। लेकिन आप जो प्रेग्नेंट वो नहीं, उसके अलावा आप किसी से ऐसा ये करा सकते हैं। तो ये ये रही आज की वीडियो और ये एक आप फ़न के तौर पे भी ले सकते हैं फ्रेंड्स। अब आप भी करके देख सकते हैं कि क्या होता है। तो फ्रेंड्स, ये रही आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। Thank you friends.